आइए साथियों, आप लोगों को आज हम प्रतिकूल कब्जा या adverse possession के बारे में बता रहे हैं। आप सबसे अनुरोध है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि कानून से संबंधित आवश्यक जानकारी मैं आप लोगों को लगातार इस चैनल के माध्यम से दे सकूँ। नमस्कार साथियों, आप लोगों ने सुना होगा कि यदि किसी संपत्ति पर लगातार 12 साल तक किसी का कब्जा रहा तो वह संपत्ति उसका हो जाएगा। adverse possession या प्रतिकूल कब्जे का सिद्धांत बहुत पुराना है और प्रतिकूल कब्जे के सिद्धांत के अनुसार यदि किसी प्राइवेट संपत्ति में कोई कब्जेदार लगातार 12 साल तक कब्जे में निर्बाध बना रहता है तो यह माना जाता है कि वह संपत्ति उसकी स्वामित्व में निहित हो गई। तो इसे प्रतिकूल कब्जा का सिद्धांत कहते हैं, यानी adverse possession का सिद्धांत कहते हैं। इसको इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि यदि कोई मकान मालिक अपनी मकान को किसी व्यक्ति को किराए में देता है और 12 साल तक वापस नहीं आता, उसमें पूछने भी नहीं आता और किराएदार लगातार 12 साल तक उस मकान पर यदि कब्जे पे रहता है और वह यह सिद्ध कर देता है कि वह लगातार 12 साल तक उस मकान पे कब्जे में है, तो वह उस मकान के स्वामित्व के लिए दावा प्रस्तुत कर सकता है और न्यायालय उसके पक्ष में घोषणा जारी कर सकती है। प्रतिकूल कब्जे के कुछ मान्य सिद्धांत हैं। उन सिद्धांतों के अनुसार से पहला जो मुख्य सिद्धांत है वह यह है कि लगातार 12 साल तक कब्जा उस व्यक्ति का होना चाहिए, ऐसे व्यक्ति का जिसके नाम पर वह संपत्ति नहीं है, बीच में यह कब्जा खंडित नहीं होनी चाहिए। एक, स्वामी के द्वारा उक्त कब्जे के संबंध में कोई भी आपत्ति या उजर न किया गया हो। तीसरी बात आती है कि 12 साल लगातार आपका कब्जा उस संपत्ति में है, इसको आपको सिद्ध करना है। भारत में ज़्यादातर किराएदारी के संबंध में इस कानून की चर्चा ज़्यादा होती है। भारत में यह कहा जाता है कि adverse possession या प्रतिकूल कब्जा मकान मालिक के विरुद्ध में है। तो कानून का सुस्थापित सिद्धांत है कि यदि आप अपनी संपत्ति पर अपना कब्जा, अपना हक जताना छोड़ देंगे तो निश्चित तौर पर वह संपत्ति किसी और की हो जाएगी। यह पुरातन सिद्धांत है कि जिसकी लाठी उसका भैंस, ऐसा कहा जाता है। तो जो कब्जे में है, और एक कहावत आप लोगों को याद होगा कि कब्जा सांचा बाकी सब झूठा। तो जिसका लगातार कब्जा है, यदि आप अपनी संपत्ति पर किसी व्यक्ति को कब्जा करने दे रहे हैं, उस कब्जा का विरोध नहीं कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से वह संपत्ति कब्जेदार की मानी जाएगी। प्रतिकूल कब्जा का सिद्धांत इसी बात पर आधारित है। प्रतिकूल कब्जा का सिद्धांत पूर्णतया साक्ष्य पर आधारित है, यानी आपको 12 साल लगातार कब्जा का साक्ष्य प्रस्तुत करना होगा और यदि मकान मालिक उसका विरोध करता है तो उसको यह बताना होगा कि इन 12 सालों में मकान मालिक के द्वारा बार-बार या कितनी बार उस कब्जा को हटाने के लिए प्रयास किया गया है। प्रतिकूल कब्जा के सिद्धांत में प्राइवेट संपत्ति पर 12 साल और यदि वह संपत्ति सरकार की है, यानी सरकारी संपत्ति है, तो उस पर लगातार 30 साल निर्बाध रूप से कब्जादार का कब्जा होना चाहिए। तो सरकारी संपत्ति यदि कोई कब्जादार ने कब्जा किया है तो उसको लगातार 30 साल तक उस संपत्ति का कब्जा सिद्ध करना होता है। इसी तरह प्रतिकूल कब्जे या adverse possession का एक और मूल सिद्धांत है कि कब्जा किसी एक व्यक्ति का होना चाहिए। यदि कब्जा तीन चार अलग-अलग व्यक्तियों का है तो ऐसी स्थिति में प्रतिकूल कब्जे का सिद्धांत लागू नहीं होता। प्रतिकूल कब्जा के सिद्धांत के लिए लगातार 12 साल तक किसी एक व्यक्ति का कब्जा सिद्ध होना आवश्यक है। तो आशा है साथियों आप लोग समझ गए होंगे कि प्रतिकूल कब्जा या adverse possession का सिद्धांत क्या है। इसी के साथ ही आप लोगों ने यह भी समझ लिया होगा कि लगातार 12 साल तक अपनी संपत्ति को किसी दूसरे व्यक्ति के कब्जे में देने का हश्र क्या होता है।